नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। मिशन ugc net exam 2020-21 इतिहास प्रैक्टिस सेट 313 में, जिसका एग्जाम जो है 27 से 25 अक्टूबर के बीच निर्धारित किया गया है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इससे पिछला प्रैक्टिस सेट देखना चाहते हैं 312 तक, तो उसका एक प्लेलिस्ट भी बना हुआ है, तो उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो वहां से भी आप लोग देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है इसमें, निम्नलिखित हड़प्पा स्थलों में से कौन सा एक स्थान गुजरात में नहीं है? तो कौन सा एक स्थान जो है गुजरात में नहीं है, ये पूछ रहा है इसमें। सुरकोटदा, रंगपुर, सुतकांगेडोर, देसलपुर। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, इसमें सुतकांगेडोर। तो सुतकांगेडोर जो है गुजरात में नहीं है, ये है बलूचिस्तान में। और इसके अलावा सुरकोटदा, रंगपुर, देसलपुर ये तीनों स्थान जो है कहाँ पर है? गुजरात में, लेकिन सुतकांगेडोर बलूचिस्तान में है। क्वेश्चन नंबर 2 है, निम्नलिखित में से किस एक ने सिंधु लिपि के उद्वाचन पर काम किया? सिंधु लिपि के उद्वाचन पर काम किए थे कौन थे? HD Sankalia, BB Lal, I Mahadevan या विसेंट आर्थर स्मिथ। इसमें राइट आंसर होगा C, I Mahadevan. Question number 3 है सुमेलित करने के लिए, चलिए इसको सुमेलित करते हैं। मोहनजोदड़ो पट्टेदार जल निकास से संबंधित है, लोथल युग्म समाधान से संबंधित है, बनावली जो है हल्की पकी मिट्टी की प्रकृति से संबंधित है, ये कालीबंगा खांचे से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 4 है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन ऋग्वेद में स्त्रियों के विषय में सही नहीं है? दिया है वे सभा की कार्रवाई में भाग लेती थी, ये सही नहीं है। वे यज्ञ का अनुष्ठान करती, ये सही नहीं है। वे युद्धों में सक्रिय भाग लेती थी, ये सही नहीं है। या उनका विवाह यौनारंभ से पूर्व ही हो जाता था, ये सही नहीं है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी, वे युद्धों में सक्रिय भाग लेती थी, ये सही नहीं है। सक्रिय रूप से भाग लेते ही नहीं थे ऋग्वेद में स्त्रियां।
क्वेश्चन नंबर 5 है, ताम्र संचय का संबंध है। तो ताम्र संचय का क्या संबंध है? चमकीले लाल मृदभांड से, या गैरिक मृदभांड से, या काले और लाल मृदभांड से, या चित्रित धूसर मृदभांड से। तो ताम्र संचय का संबंध है काले और लाल मृदभांड से, यानी राइट आंसर इसका हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर 6 है, निम्नलिखित में से किस एक स्थल से कब्रिस्तान एच संस्कृति के साक्ष्य मिलते हैं? तो कब्रिस्तान जो है एच के संस्कृति के साक्ष्य मिलते हैं, तो ये कहाँ से मिलता है? चहनदड़ो, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो या कालीबंगा से। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, हड़प्पा से। यानी हड़प्पा से 3 कक्षों वाला एक विस्तृत कब्रिस्तान मिला है, जिससे स्पष्ट सिद्ध हो जाता है कि मृतकों की पूर्ण रूप से दफनाने की प्रथा सर्वप्रचलित थी। कहां पर? हड़प्पा में। क्वेश्चन नंबर 7 है, निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण जो है संगम युग के तमिल समाज का है? और इसमें से कूट का आंसर मिलाकर सही आंसर देना है, कौन सा कूट इसमें सही है। दिया है जटिल जाति व्यवस्था, ये सही नहीं है। राजाओं और वेल्लालों के बीच अंतर विवाह का निषेध, ये भी गलत है। ब्राह्मणों में निरामिषता, ये भी गलत है। उत्तरोत्तर आंगीकरण, ये इसमें जो है राइट होगा इसमें चौथा, यानी चौथा सही है इसमें तमिल संगम युग के लिए। तो इसका डी आंसर होगा, केवल 4 इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर 8 है, निम्नलिखित में से भागवत धर्म का सबसे पहला ज्ञात यूनानी अनुगामी था। तो भागवत धर्म का सबसे पहला ज्ञात यूनानी अनुगामी कौन था, ये पूछा जा रहा है इसमें। डेमिट्रियस या एल्टियाल्किडस या हेलियोडोरस या इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, हेलियोडोरस था। यानी भागवत धर्म से संबंधित है ये। प्रथम प्रस्तर स्मारक विदिशा यानी बेसनगर में गरुड़ स्तंभ यहाँ से मिला है और इसी से पता चलता है कि जो तक्षशिला के यवन राजदूत थे हेलियोडोरस ने भागवत धर्म भी ग्रहण किया था और इस स्तंभ की स्थापना करवाकर उसकी पूजा भी की थी। क्वेश्चन नंबर 9 है सुमेलित करने के लिए। चलिए इसको सुमेलित करते हैं। एक तरफ प्रदेशों का नाम है, एक तरफ जो है राजधानी है। तो उत्तरापथ प्रदेश की राजधानी कहाँ थी? तो उत्तरापथ प्रदेश की राजधानी थी तक्षशिला में। अवंती राष्ट्र की राजधानी कहाँ पर थी? तो इसकी थी उज्जैनी। प्रासी की राजधानी कहाँ थी? तो पाटलिपुत्र में। कलिंग की राजधानी कहाँ थी? तो इसकी राजधानी थी कहाँ पर? तोसली में। इस प्रकार ये सुमेलित है।
क्वेश्चन नंबर 10 है, कथन और कारण से है। दिया है कौटिल्य के अर्थशास्त्र में पड़ा अध्यक्ष के पद का प्रावधान था, तो सही है। राज्य बड़े पैमाने पर व्यापार में लगा था, ये भी सही है। लेकिन आर जो है ए की सही व्याख्या नहीं करता, यानी ए आर दोनों सही है, लेकिन आर जो है ए की सही व्याख्या नहीं करता है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर 11 है, वर्ण संकर की संकल्पना सबसे पहली बार मिलती है। तो वर्ण संकर की संकल्पना सबसे पहली बार मिलती है ब्राह्मणों में, उपनिषदों में, धर्मसूत्रों में या स्मृतियों में। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, स्मृतियों में। यानी मनुस्मृति में 60 जो है वर्ण संकरों का उल्लेख मिला है मनुस्मृति में। तो पहली बार जो ये मिलता है संकल्पना वर्ण संकर का किसमें, स्मृतियों में। क्वेश्चन नंबर 12 है, जाति का लक्षण नहीं है। तो जाति का लक्षण नहीं है अंतर्विवाह, श्रम विभाजन, साम्य, अनुवंशिकता। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, साम्य। साम्य जो है जाति का लक्षण नहीं है। क्वेश्चन नंबर 14 है, मौर्य काल में, सॉरी क्वेश्चन नंबर 12 है, 13, सॉरी क्वेश्चन नंबर 13 है, मौर्य काल में प्रचलित विनिमय माध्यम था। तो मौर्य काल में प्रचलित विनिमय का माध्यम क्या था? दिया है कहपक पुराण, चूर्णी, पण या दिनार। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, पण। क्वेश्चन नंबर 14 है, निम्नलिखित उक्तियों पर विचार करना है और वैशाली में हुई दूसरी बौद्ध संगीति में बौद्ध धर्म विभक्त हो गए। उपरोक्त में से कौन सा सही है? कूट से सही का उत्तर चयन करना है। तो चलिए इसमें चयन करते हैं कौन सा इसका आंसर सही होगा। दिया है स्थिरवादियों में, महासंघिकों में, वज्रयान में, महा या काल चक्रयान में। तो इसमें 1 और 2 ही इसमें सही है। स्थिरवादियों में और महासंघिकों ये जो है दूसरी बौद्ध संगीति से संबंधित थे, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, 1 और 2 इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर 15 है सुमेलित करने के लिए। तो चलिए सुमेलित करते हैं। एक तरफ अपने समकालीन को उपहार देने वाला राजा और दूसरा है उपहार। सेंड्रोकोटस, सेंड्रोकोटस को जो है 500 हाथी उपहार में दिया गया था। सेलुकस, सेलुकस को जो है एरियाना का एक बड़ा भाग दिया गया था। आम्भी, आम्भी को जो है मुद्रांकित चांदी के 80 टेलर दिए गए थे। एंटियोकस को जो है मीठी मदिरा और सुखाए गए अंजीर दिए गए थे।
ये सुमेलित है इस प्रकार। क्वेश्चन नंबर 16 है सुमेलित करने के लिए एक तरफ गुप्तचरों के प्रकार है और एक तरफ जो है उनके कार्य की प्रकृति है। तो चलिए इसको सुमेलित करते हैं। गूढ़ पुरुष, तो गूढ़ पुरुष जो है किससे संबंधित है? तो ये है गुप्त दूत से। ए का 3 हो जाएगा इसमें, गुप्त दूत से। इसके बाद संस्था, तो संस्था क्या है? तो संस्था का कार्य क्या है? तो इसका कार्य है स्थिर गुप्तचर। संचार, संचार का कार्य क्या है? तो इसका कार्य है भ्रमणशील गुप्तचर। और रूपजीवा का क्या कार्य है? गणिकाएं, रूपजीवा गणिकाएं को कहा जाता था। क्वेश्चन नंबर 17 है, वैश्य का लक्ष्य दूसरे को बलि देने वाले अन्य बलिकृत और दूसरे के द्वारा भोज्य या उपभोग में आने वाला अनन्य स्याद बताया गया है। तो ये किसमें बताया गया है? दिया है वाजसेनी सहायता या ऐतरेय ब्राह्मण या अथर्ववेद या शतपथ ब्राह्मण में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, शतपथ ब्राह्मण में। क्वेश्चन नंबर 18 है कथन और कारण से दिया है इसमें कथन। क्वेश्चन नंबर 18 कथन और कारण से है। तो चलिए देखते हैं इसको कथन और कारण में क्या दिया है। दिया है कुषाणों ने बड़ी संख्या में सोने के सिक्के जारी किए, कारण है उन्नत व्यापार इस काल की विशेषता थी। तो इसमें देखिए ए सही है और आर भी सही है और आर ए की सही व्याख्या भी करता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर 19 है, वह सही कालानुक्रम कौन सा है जिसमें तमिल प्रदेशों में निम्नलिखित का प्रादुर्भाव हुआ, और नीचे दिए गए कूट से इसका सही आंसर चुनना है। तो इसमें सबसे पहले था संगम काल, यानी दो इसमें एक ही है, तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, संगम काल। इसके बाद जो है दामिली अभिलेख और लास्ट में शिलाकृत मंदिर। क्वेश्चन नंबर 20 है कथन और कारण से, इसमें ऑप्शन ए बी सी नहीं दिया गया है, दिया है इसमें 20वां नंबर क्वेश्चन है, गुप्त काल में गंगा के मैदान में नगरीय केंद्रों का पतन हुआ, तो ये तो सही है। कारण दिया है व्यापार में शिथिलता आई, व्यापार में शिथिलता, ये भी सही है, यानी ए आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या भी करता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर 21 है, गुप्तोत्तर काल में उत्तर भारत में कायस्थ जाति का विस्तार हुआ। कारण दिया है भूमि अनुदानों की संख्या काफी बढ़ी। इसमें देखिए ए भी सही है, आर भी सही है, लेकिन आर जो है ए की सही व्याख्या नहीं करता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर 22 है कथन और कारण से, गुप्तोत्तर काल में समाज अधिकाधिक कृषि प्रधान हुआ। सही है। कारण दिया है छोटे किसान भूमि पर अपने अधिकारों का दावा नहीं कर सकते थे, ये भी सही है, लेकिन आर जो है ए की सही व्याख्या नहीं करता है, इसका भी राइट आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर 23 है, निम्नलिखित का सही कालानुक्रम क्या होगा? नीचे दिए गए सही उत्तर का आपको जो है क्रम में जो है उत्तर चयन करना है। तो इसमें आंसर आपका हो जाएगा बी, यानी सबसे पहले टीसीएस का भारत वृत्तांत, इसके बाद प्लिनी का प्राकृतिक इतिहास, इसके बाद टालमी का भूगोल, लास्ट में कास्मास इंडोलुप्टस का इतिहास, ईसाई स्थलाकृति विवरण। क्वेश्चन नंबर 24 है, भागवत धर्म का उदय सबसे पहले यमुना नदी के चारों ओर मथुरा जिले में होने का साक्ष्य मिलता है। तो ये साक्ष्य मिलता है कहाँ से? जस्टिन के विवरण से, एरियन के विवरण से, या मेगस्थनीज के विवरण से, या स्ट्रेबो के विवरण से। इसका राइट आंसर होगा सी, मेगस्थनीज के विवरण से। क्वेश्चन नंबर 25 है और अंतिम क्वेश्चन है, रोम में बनी निम्नलिखित वस्तुओं में से कौन सी एक भारत में सबसे प्रचुर मात्रा में मिली? भांडखंड या कांसे की मूर्तियां या दीपक या सिक्के। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, सिक्के, यानी भारत में रोम के सिक्के प्रचुर मात्रा में मिले। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।